दोस्तों वेलकम, स्वागत एक बार फिर से आप सभी का RAS junction पर। तो डेली current affairs की कक्षा में आज हम बात करेंगे 28 अप्रैल 2023 के current affairs की, और इस कक्षा की पीडीएफ अवेलेबल है RAS junction एप्लीकेशन पर और इसके साथ साथ हमारे टेलीग्राम चैनल पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तैराकी में आगामी एशियन गेम्स के लिए क्वालिफाई करने वाले राजस्थानी मूल के आर्यन नेहरा जो हैं उनका संबंध किस जिले से है? तो दोस्तों सीकर जिले के रहने वाले हैं। दरअसल इनके पिता एक आईएएस अधिकारी हैं और वर्तमान में गुजरात में पोस्टेड हैं। और इन्होंने हाल ही में अमेरिका के शिकागो में टायर प्रो स्विम सीरीज में शानदार प्रदर्शन किया और 800 और 1500 मीटर फ्री स्टाइल स्पर्धा में क्वालिफिकेशन मार्क जो है वो हासिल किया है। आर्यन राजस्थान के सीकर जिले के सिहोट छोटी नामक गांव से हैं, जिनके पिता खुद आईएएस हैं और ये गुजरात में कार्यरत हैं। आर्यन ने पिछले साल राष्ट्रीय खेलों में भी 4 पदक अपने नाम किए थे और अब वे विश्व चैंपियनशिप में पदक जीत करके देश का नाम रोशन करना चाहते हैं। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको याद रखना है, क्योंकि ये उभरते हुए खिलाड़ी और तैराकी में खासकर पहले खिलाड़ी हैं। निम्नलिखित में से कौन राजस्थान से नॉन मेडिकल व नॉन टेक्निकल ब्रांच में पहली महिला कर्नल बनी है? तो दोस्तों जनवरी 2023 में केंद्र सरकार द्वारा 30 से भी अधिक, जो हमारा गृह मंत्रालय उसके द्वारा, सॉरी जो सेना मंत्रालय है उसके द्वारा 30 से भी ज़्यादा जो है महिलाओं को नॉन मेडिकल और नॉन टेक्निकल ब्रांच में कमांडिंग ऑफिसर के रूप में नियुक्ति के लिए जो है अनुमति प्रदान की थी। इनमें से एक कर्नल निशा कुल्हरी राजस्थान से जुड़ी है। राजस्थान के सीकर गांव की, जो सीकर है उसके कूदन गांव की ये बहू है, जबकि झुंझुनू के सांगासी गांव की बेटी है निशा कुल्हरी। साल 2023 में भारतीय सेना की नॉन मेडिकल और नॉन टेक्निकल ब्रांच में पहली महिला कर्नल इनको बनाया गया है। इनके साथ और भी महिलाएं थी, लेकिन राजस्थान से ये पहली हैं। इन्हें चीन में पोस्टिंग दी गई है। देश के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है जब कर्नल महिला को पूरे कमांड की जिम्मेदारी सौंपी गई हो। वे शहीद मेजर सुरेंद्र सिंह की पत्नी है, जिनका कुपवाड़ा में देहांत हो गया था। देश में शुरू किए जा रहे 91 एफएम ट्रांसमीटर्स में से कितने राजस्थान में शुरू हो रहे हैं? तो दोस्तों आज जो है देश भर के अलग अलग ऐसे कोने जहां तक अभी तक रेडियो की पहुंच नहीं थी, उन्हें जोड़ने के लिए इक्यानवे एफएम ट्रांसमीटर को एक साथ शुरू किया जा रहा है और इसी क्रम में राजस्थान में भी 13 ऐसे ट्रांसमीटर शुरू किए जा रहे हैं। देश भर के 18 राज्यों और 2 केंद्र शासित प्रदेशों में चौरासी जिलों में इन्हें स्थापित किया गया है। इसका उद्देश्य है सीमावर्ती क्षेत्रों में रेडियो प्रसारण को बढ़ावा देना, ताकि लोगों तक सूचनाएं पहुंच पाए। 2 करोड़ से भी ज्यादा लोगों को इसका लाभ मिल पाएगा। राजस्थान में डूंगरपुर, भीलवाड़ा, बारां, पाली, जालोर, प्रतापगढ़, बीकानेर के खाजूवाला, चूरू के सुजानगढ़, श्रीगंगानगर के करणपुर और सूरतगढ़, हनुमानगढ़ और जिले के भादरा और जोधपुर के फलोदी में इन्हें शुरू किया जा रहा है।
भारत द्वारा 27 अप्रैल से किस देश के साथ युद्धाभ्यास अजय वारियर 2023 की शुरुआत की गई है? लगातार भारत ऐसे युद्धाभ्यास करता रहता है। कोप इंडिया हाल ही में खत्म हुआ वायुसेना का युद्धाभ्यास। इचियोनोस 2023 युद्धाभ्यास में हम भाग ले रहे थे ग्रीस में, और अब अजय वारियर भी शुरू हो गया 27 अप्रैल से। किसके साथ? ब्रिटेन के साथ। तो यूनाइटेड किंगडम के साथ हम ये युद्धाभ्यास कर रहे हैं। हर दो साल में इसे आयोजित किया जाता है और ये सेलिसबरी मैदान यूनाइटेड किंगडम में 27 अप्रैल से 11 मई तक आयोजित किया जा रहा है। यह अभ्यास का सातवां संस्करण है। इस अभ्यास का अंतिम संस्करण 2021 में उत्तराखंड के चौबटिया में आयोजित किया गया था। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों RAS junction पर आप सभी को इन current affairs के पीडीएफ भी अवेलेबल है, तो बहुत ही शॉर्ट में आपको पीडीएफ मिलते हैं जिन्हें प्रिंट करने की, और इसके साथ साथ इनके एमसीक्यू बेस्ड टेस्ट की भी फैसिलिटी वहां पर है। ये सारी चीजें आपको एक ही कोर्स में अवेलेबल है RAS junction ऐप पर। तो आज ही आप एप्लीकेशन डाउनलोड करके वहां से इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित दिमासा नेशनल लिबरेशन आर्मी को समर्पण करने के लिए केंद्र सरकार ने समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो असम में दोस्तों ये स्थित है। असम का दरअसल एक जिला है जिसका नाम है दीमा हसाओ, और उसी दीमा हसाओ में दिमासा नेशनल लिबरेशन आर्मी लगातार कार्य कर रही थी, जो कि उग्रवाद से जुड़ी हुई थी। इसी के प्रतिनिधियों के बीच असम सरकार के साथ और भारत सरकार के साथ एक त्रिपक्षीय समझौता हाल ही में किया गया है। इससे समझौते के बाद असम का दीमा हसाओ जिला उग्रवाद से मुक्त हो जाएगा और यहाँ के लोगों के विकास के लिए असम और केंद्र सरकार पाँच पाँच सौ करोड़ रुपए का पैकेज भी उपलब्ध कराएगी। जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत कर रहा है एक दिसंबर से, और इसी क्रम में काफी कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। यूथ ट्वेंटी प्री शिखर सम्मेलन एक ऐसा ही कार्यक्रम है जिसका आयोजन शुरू किया गया है लेह में। तो लेह में तीस से भी अधिक देश जो हैं उनके सौ से अधिक प्रतिनिधि हिस्सा ले रहे हैं और यहाँ पर बैठ करके युवाओं को भविष्य के नेताओं के रूप में जागरूकता बढ़ाने, विचारों का आदान प्रदान करने, बहस करने, आतंकवाद, पर्यावरण सुरक्षा और बाकी ऐसे अनेक मुद्दों पर बात करने के लिए इन्हें आमंत्रित किया गया है। तो यूथ ट्वेंटी प्री शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हो रहा है? लेह में। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, सातवां प्रश्न आज का। मई 2023 में किस देश द्वारा क्वाड शिखर सम्मेलन की मेजबानी की गई है? दोस्तों 2007 में स्थापित क्वाड को 2017 में वापस से रीइंट्रोड्यूस किया गया है चार देशों के द्वारा, और ऑस्ट्रेलिया के द्वारा मई 2023 में इसकी मेजबानी की जाएगी। ये एक ऑफलाइन सम्मेलन है, तो हमारे नेता वहां जाएंगे और 24 मई को सिडनी में ये बैठक होगी, जिसमें ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री के साथ साथ भारत, अमेरिका, जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान और भारत के जो जितने भी नेता है वो यहाँ पर भागीदारी करने वाले हैं। क्वाड या चतुर्भुज सुरक्षा संवाद अनौपचारिक रणनीतिक मंच है जो नियमित अर्ध शिखर सम्मेलन करता है, सूचना आदान प्रदान करता है और सैन्य अभ्यास आयोजित करके एक दूसरे के साथ संपर्क बनाए रखता है। माना जाता है कि इसका निर्माण चीन को हिंद प्रशांत क्षेत्र में काउंटर करने के लिए किया गया है।
चलिए आज के अंतिम प्रश्न की बात करते हैं। भारत का पहला गांव माणा किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में ये राज्य स्थित है और दोस्तों इसको पहले देश का आखिरी गांव माना जाता था, जो अब देश का पहला गांव बन गया है। दरअसल बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने इस गांव को भारत का प्रथम गांव घोषित किया है। गांव बद्रीनाथ से सिर्फ तीन किलोमीटर दूर है और इस चीन की सीमा से चौबीस किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस गांव को माना जाता है कि यह सरस्वती नदी के तट पर बसा हुआ है और मणिभद्र नामक जो यक्ष है उसी के नाम पर इसका नाम माना जाता है। इस पर RAS 2021 में प्रश्न भी पूछा गया था। तो ये है बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न जिस पर मैंने आपसे चर्चा की। इसी तरह के और भी प्रश्न आपसे लगातार हम आपसे शेयर करते हैं, तो इससे ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।